दोस्तों, हम सबको पता है भी गवर्नमेंट ने 1 अप्रैल 2021 से E-Invoice कंपलसरी कर दिया है उन कंपनियों के लिए जिनकी लास्ट फोर किसी भी फाइनेंशियल ईयर में जो उनकी टर्नओवर है वो 50 करोड़ से ज़्यादा की रही है। तो तो दोस्तों फाइनेंशियल ईयर के यानी कि लास्ट फोर का मतलब जब से GST लागू हुआ है फाइनेंशियल ईयर 2017-18, 18-19, 19-20 या फिर 20-21, इस चार सालों में किसी भी साल में 50 करोड़ से ज़्यादा की टर्नओवर अगर आपकी कंपनी की रही है तो आपको 1 अप्रैल 2021 से E-Invoice अपने रजिस्टर्ड कस्टमर को बना के देना कंपलसरी है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ये प्रैक्टिकली सीखेंगे भी अगर हम E-Invoice जनरेट नहीं करते यानी कि I R N number generate करके हम हमारे रजिस्टर्ड कस्टमर को नहीं देते हैं तो हमारे पे कितना पेनल्टी लगेगा, कितना हमारे बिजनेस को नुकसान होगा। तो ये सारी बातें आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो, आप एक ऐसी कंपनी के अकाउंटिंग मेंटेन करते हो जिनकी टर्नओवर 50 करोड़ से ज़्यादा की है, तो आज की वीडियो को एंड तक कंप्लीट जरूर देखना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि हम आगे भी आपके लिए इसी तरह की वीडियो और भी लाते रहेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART ACCOUNTING RSNR की यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों अगर आप टैली software के यूजर हो तो आपने देखा होगा भी जब हम कंपनी को इनवॉइस इशू करते हैं, हमारे सेल वाउचर में जाके हम इस तरीके की एंट्री हम करते हैं, तो उस कंडीशन में जैसे सारा कुछ हमने फिटिंग कर दिया, एक नॉर्मल इनवॉइस की तरह का हमने इनवॉइस बना दिया। और उसके बाद में जब यहाँ पर हम आते हैं तो हमारे से टैली software एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है हमें, we provide GST e-way bill e invoice detail. तो अगर हम इस पर यस करते हैं तो सबसे पहले हमें ई वे बिल की डिटेल यहाँ पर फिलअप करनी होती है, क्योंकि दोस्तों ई वे, क्योंकि हम अगर टैक्सेबल गुड्स अगर सप्लाई कर रहे हैं पचास हज़ार से ज़्यादा की अमाउंट है तो हमें ई वे बिल भी बनाना कंपलसरी है। तो ऐसी स्थिति में ई वे बिल का नंबर क्या है, क्योंकि ये भी ऑनलाइन हम पोर्टल पे जनरेट करते हैं, तो इसमें सारी इंफॉर्मेशन हमें ई वे बिल बनाते वक्त देनी पड़ती है भी इसमें जो इनवॉइस इश्यू कर रहा है उसके GST नंबर क्या है, उसकी कंपनी का नाम क्या है, एड्रेस क्या है, या जिसको हमने सामान सेल किया है जहाँ पे हम भेज रहे हैं उसका एड्रेस क्या है, GST नंबर क्या है, इनवॉइस का नंबर क्या है, HSN code क्या है, कितनी क्वांटिटी है, टैक्सेबल वैल्यू कितनी है, टैक्स की अमाउंट कितनी है, यानी कि सब इंफॉर्मेशन हम फिलअप करते हैं। और जैसे ही हम ई वे बिल की यहाँ पर इंफॉर्मेशन फिलअप कर देते हैं ई वे बिल की, और जैसे हम इस विंडो को क्लोज करते हैं तो उसके बाद में हमारे से E-Invoice की डिटेल भी यहाँ पर पूछता है। तो इसमें एनक्लोजमेंट का नंबर हो जाएगा, एनक्लोजमेंट की डेट हो जाएगी, और उसके बाद में ये जो कंपलसरी होता है I R N number, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही कंपलसरी है E-Invoice को बनाते वक्त। तो दोस्तों अब E-Invoice, क्योंकि अगर हमने हमारे रजिस्टर्ड कस्टमर को सेल किया है तो अब मान लीजिए जैसे हमने टैली software में ये इश्यू हम बिल बना रहे हैं और सिंपल हमने इसी में से इनवॉइस बनाया और इसी में से इसका प्रिंट आउट दे के हमने कस्टमर को दे दिया, तो इस इनवॉइस की अब कोई वैल्यू नहीं है।
क्योंकि हमारी turnover, कंपनी की turnover 50 करोड़ से ज़्यादा की है और हम एक रजिस्टर्ड पार्टी को सेल कर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में हमें पोर्टल पर जाके इस इनवॉइस की डिटेल पर आईआर नंबर जनरेट करना कंपलसरी है, तो ये इनवॉइस वैलिड माना जाएगा, अदरवाइज ही अनवैलिड, एक सिंपल एक कागज हम इसको कह सकते हैं। तो दोस्तों अब E-Invoice हम कहाँ से बना सकते हैं? तो दोस्तों E-Invoice हम जैसे वैसे तो हम सिंपल डायरेक्टली जाके इसके पोर्टल के थ्रू पर भी हम बना सकते हैं। जैसे हम यहाँ से लॉगिन करें, सबसे पहले हमें यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है हमारी कंपनी का। उसके बाद में हम जैसे हम लॉगिन करेंगे तो लॉगिन में यूजर आईडी और पासवर्ड ये कैप्चा कोड देके हम इसके इंटर में आ जाएंगे। तो वहाँ पर हमें मैनुअल रूप से ये जो हमने Tally software के थ्रू जो डाटा फीडिंग किया है, इसमें इनवॉइस का नंबर क्या है, डेट क्या है, कस्टमर का नाम क्या है, इसमें स्टॉक आइटम का नाम क्या है, क्वांटिटी कितनी है, HSN code क्या है, टैक्सेबल वैल्यू कितनी है, टैक्स की अमाउंट कितनी है, ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पर मैनुअल रूप से लिखनी पड़ती है। तो दोस्तों अगर आप मैनुअल रूप से लिखोगे तो जाहिर सी बात है भी कहीं ना कहीं कभी न कभी कोई गलती भी हमारे से हो सकती है। इनवॉइस नंबर लिखते वक्त, टैक्स के अमाउंट लिखते वक्त कुछ भी गलती हो सकती है। तो ऐसे में हमारा जो इनवॉइस जनरेट होगा, आईआर नंबर है, वो एक गलत जनरेट हो सकता है। अब मान लीजिए दोस्तों आपकी कंपनी बड़ी है तो जाहिर सी बात है आपके कस्टमर भी आपके पास ज़्यादा आते होंगे। अब मान लीजिए आपके पास एक दिन में 20 से 25 ऐसे कस्टमर आते हैं जो रजिस्टर्ड होते हैं, तो अब सभी के ऊपर आपको आईआर नंबर भी जनरेट करना जरूरी है। तो दोस्तों आईआरएन नंबर अगर आप जनरेट कर रहे हो तो उस इनवॉइस की वैल्यू की चाहिए आप 5 रुपए का सामान बेच रहे हो तो आईआरएन नंबर भी आपको जनरेट करना पड़ेगा अगर आप उनको कोई टैक्सेबल सामान सेल कर रहे हो। तो ऐसी स्थिति के अंदर अगर आप बल्क में इनवॉइस पे आईआरएन नंबर जनरेट करना चाहते हो तो हम Cleartax software का भी सहारा ले सकते हैं। तो दोस्तों बहुत ही एक इजी software है, सारा कुछ रिकॉर्ड आपका ये Cleartax के साइट पे मेंटेन रहेगा। तो दोस्तों सबसे बड़ी बात इस software की यही है Cleartax की, भी ये कोई भी अगर आपके पास ईआरपी software है तो उसके साथ इजीली ये कनेक्ट हो जाएगा। आप इसमें बल्क में E-Invoice जनरेट कर सकते हो, 100% आपका डाटा भी यहाँ पर सिक्योर रहेगा। तो अब हर टाइप की आपको फैसिलिटी Cleartax software के द्वारा मिलेगी। इसमें आपको चौबीस आवर सातों दिन का मतलब आपको कस्टमर का सपोर्ट भी मिलेगा। कस्टमर केयर की तरफ से कोई भी अगर आपको इशू आता है तो आप जब मर्जी कस्टमर केयर पे कॉल करके अपनी प्रॉब्लम को बता सकते हो और उसका सॉल्यूशन भी आपको ऑन द स्पॉट दिया जाएगा। तो दोस्तों ऐसे में होता क्या है, अब जैसे हमने ये कस्टमर को इश्यू कर रहे हैं, अब बालाजी ट्रेडिंग कंपनी को हमने इश्यू कर रहे हैं ये बिल। अब ये software में तो वैसे ही बनेगा जैसे हम अभी तक सिंपल इनवॉइस हम बनाते आ रहे हैं, लेकिन इस पर हमें आईआरएन यानी कि इसको पोर्टल पर रजिस्टर्ड करवाना पड़ेगा। अगर हम इसको पोर्टल पर रजिस्टर्ड नहीं करवाएंगे तो हमारा कितना नुकसान होगा इसके बारे में हम बात करते हैं। तो दोस्तों अगर हम सबसे पहले तो CGST एक्ट रूल की अगर हम बात करें, रूल बी रूल 48 उसका सब रूल 5 है, तो उसमें दो पेनल्टियां लगती है।
लग सकती है आप पे। पहली इनवॉइस है भी अगर आपने E-Invoice नहीं किया तो आपकी 100% जो टैक्स की अमाउंट है उसके इक्वल या फिर दस हजार रुपये, इनमें से जो ज्यादा होएगा वो आपसे पेनल्टी वसूली जाएगी। अब इसी इनवॉइस की बात करें, मान लीजिए ये इनवॉइस हमने इशू किया है लेकिन इसका I R N generate हमने नहीं किया है, तो ऐसी स्थिति में अगर हम टैक्स की अमाउंट देखें तो तेरह हजार आठ सौ पैंतीस रुपये नाइन्टी पैसा एक साइड के, यानी कि सी जी एस टी और एस जी एस टी, तो टोटल इसकी जो अमाउंट बनेंगे टोटल टैक्स की वो सत्ताईस हजार छह सौ इकहत्तर रुपये और नाइन्टी सिक्स पैसा बन रहा है, यानी कि अब ये दस हजार रुपये से ज्यादा का है, तो ऐसी स्थिति में आपसे सत्ताईस हजार छह सौ इकहत्तर रुपये की पेनल्टी आपसे वसूली जाएगी। अगर आपका जो टैक्स की अमाउंट है वो दस हजार से कम है, अब मान लीजिए यहाँ पे सी जी एस टी टैक्स भी तीन हजार होता और एस जी एस टी भी तीन हजार होता तो टोटल ये छह हजार बन गया, लेकिन पेनल्टी दस हजार की है, तो उस कंडीशन में आपसे दस हजार रुपये की पेनल्टी वसूल की जाएगी। अब इसका जो C G S T act rule है 2017 का, रूल 48 सब रूल 5 के रूल के अंदर आपसे पेनल्टी वसूल की जाएगी। अगर इसकी जो सेकंड है, अगर मान लीजिए आपने आई, ये तो था अगर आपने I R N generate ही नहीं किया, अब सेकंड आती है भी अगर आपने I R N तो जनरेट कर दिया लेकिन वो आपने फेक कर दिया, गलत कर दिया, तो उस सिचुएशंस में आपको 25,000 की यानी कि पच्चीस हजार रुपए की पेनल्टी आप पर लगेगी। तो दोस्तों ऐसे में अगर आप चाहते हो कि आपका जो बिजनेस है वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन रहे, बिल्कुल फेयर रहे, तो आप अपने इस ई आर पी software के साथ Cleartax software का भी यूज कर सकते हो। इसमें सबसे बड़ी बेनिफिट आपको ये मिलेगा, आप इसमें बल्क में E-Invoice जनरेट कर सकते हो और सारे के सारे आपको एरर फ्री है जो E-Invoice है जो जनरेट होंगे, सभी पे I R N generate आपको Cleartax की तरफ से मिल जाएगा। तो क्योंकि दोस्तों अब होता क्या, अगर आप मैनुअल टाइप करोगे तो कहीं गलती आपसे हो जाएगी। अगर आप एक एक, मान लीजिए आपके पास पूरे दिन में 25 से 30 कस्टमर आते हैं, अगर आप एक एक को मैनुअली रूप से वहां पे लिखोगे पोर्टल पर जाके तो आपको बहुत सारा टाइम वेस्ट हो जाएगा। आप पूरे दिन में आपने पूरे इनवॉइस बना लिए और सभी को आप एक क्लिक के साथ बल्क में सभी पे I R N number generate कर सकते हो। तो जैसे ही आप I R N generate हो जाएगा तो आपको पोर्टल के थ्रू इस टाइप का इनवॉइस बन जाएगा। जैसे कि आपको मैं एक डेमो दिखा रहा हूँ इस E-Invoice का। तो ऐसी स्थिति में आपके पास ये 64 डिजिट का I R N number generate होगा और साथ में ये इस तरीके का क्यू आर कोड भी जनरेट होगा। तो दोस्तों अब ये आपका वैलिड इनवॉइस बना है, क्योंकि जब तक आप ई I R N number अपने कस्टमर को जनरेट करके नहीं दोगे तब तक इस इनवॉइस की कोई वैल्यू नहीं है, अगर आपने डायरेक्टली किसी software में से प्रिंट आउट दे दिया तो। क्योंकि I R N number आप जनरेट करोगे तो ही सामने वाली पार्टी को, यानी कि जो आपका कस्टमर होगा उसको I T C का क्लेम मिलेगा। I T C का मतलब जितना टैक्स हमने उनसे लिया है, ये जो सत्ताईस हजार छह सौ इकहत्तर रुपए का, अब मान लीजिए आपने कस्टमर को दे तो दिया लेकिन आईआरएन नंबर आपने जनरेट नहीं किया, तो ऐसी स्थिति में कस्टमर आपसे, क्योंकि अब उसको गवर्नमेंट से तो कोई आईटीसी मिलना नहीं है, क्योंकि अब ये जो इनवॉइस है आपने GSTR 1 में प्रॉपरली शो नहीं किया तो ये डायरेक्टली 2A और 2AB के अंदर भी शो नहीं करेगा कस्टमर के। तो ऐसी स्थिति में गवर्नमेंट से इसका ये जो टैक्स का जो क्लेम आईटीसी मिलना है इसकी संभावना जीरो है। तो ऐसी स्थिति में ये जो टैक्स है ये कस्टमर आपसे वसूल हो गया। अब वसूलने का मतलब क्या हो गया भी, अब यहाँ पर इस इनवॉइस की जो वैल्यू वो एक लाख छब्बीस हजार पाँच सौ रुपए की है। तो ऐसी स्थिति ये विद टैक्स अमाउंट है, तो कस्टमर आपको पेमेंट देगा अठानवे हजार आठ सौ अट्ठाईस रुपये और चालीस पैसे। तो ऐसी स्थिति में जो टैक्स की वसूली है वो गवर्नमेंट से न करने के बजाय वो आपसे कर ली। तो ऐसी स्थिति में आपका और आपके कस्टमर के साथ डिस्प्यूट बना रहेगा, आपका बिजनेस है वो भी लॉस में जा सकता है। तो ऐसी स्थिति में आप अपने जो बिजनेस है आपको बिल्कुल नीट एंड क्लियर रखना है, बिल्कुल फेयर आपको रखना है। तो इसके लिए आप अपना ClearTax का software का यूज कर सकते हो। तो दोस्तों इसका सबसे बड़ा बेनिफिट यही है भी अगर आप मैनुअल रूप से पोर्टल पे जाके E-Invoice जनरेट करते हो तो आप लास्ट दो दिनों का रिकॉर्ड आप सेव रख सकते हो, यानी कि दो ही दिनों का रिकॉर्ड आप वापस देख सकते हो। अगर आप ClearTax software का यूज करते हो तो इसमें आपको लास्ट आठ सालों तक का रिकॉर्ड आप देख सकते हो भी कितने आपने आईआर नंबर इशू किए हैं, कितने आईआर नंबर आपने कैंसिल किए हैं, सारी डिटेल आपको इस ClearTax software पे मिल जाएगी। तो दोस्तों अगर आप ClearTax का डेमो देखना चाहते हो तो इसका वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इस तरीके का लिंक आपको मिलेगा, तो आप इसका लिंक का यूज करोगे तो आपके सामने इस टाइप की ये डेमो के लिए विंडो ओपन हो जाएगी ClearTax की। तो यहाँ पर सिंपल से आपको चार इंफॉर्मेशन फीडिंग करनी है, नेम देना है, आपका ईमेल एड्रेस देना है, फोन नंबर देना है, कंपनी का नाम देना है और सबमिट कर देना है। जैसे आप इस पे सबमिट पे क्लिक करोगे तो ClearTax की टीम आपसे कनेक्ट कॉन्टैक्ट कर लेगी और आप जो भी इश्यू आपका, जो भी आपके मन में क्वेरी है, आप वो क्लियर टीम से भी क्लियर कर सकते हो। तो इसमें आपको एनी टाइम आपको हेल्प भी मिलती रहेगी। तो दोस्तों इस तरीके हम ClearTax हैं, काफ़ी सारे यूजेबल software है, काफ़ी सारे इसमें अभी ClearTax को यूज भी कर रहे हैं, काफ़ी सारे इसका बेनिफिट भी इनको मिल रहा है। तो दोस्तों आप एक बार अगर आपकी कंपनी ऐसी है पचास करोड़ से ज़्यादा वाली की है, E-Invoice की आपको जरूरत पड़ती है, तो आप ClearTax software का यूज एक बार डेमो के रूप में जरूर यूज करके देखिएगा। अगर आपको software अच्छा लगे तो आप इसे बाय भी कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपने बाय करना है, software को परचेज करना है, तो आपने हमने हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, अगर आप उस लिंक से परचेज करते हो तो आपको टेन परसेंट का अलग से डिस्काउंट भी मिलेगा। तो दोस्तों इसके अलावा आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर ClearTax की जाके आप डेमो के लिए अप्लाई करें। ClearTax के बारे में और अधिक जानकारी आपको चाहिए तो आपसे टीम कॉन्टैक्ट करेगी, आप अपनी क्वेरी को वहां पर भी पूछ सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ इसको शेयर भी जरूर कर देना।